नमस्कार दोस्तों, मैं प्रशांत आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों, मध्यकालीन इतिहास के तहत एक बेहद महत्वपूर्ण टॉपिक Vijayanagara साम्राज्य को हम बड़े ही डिटेल में इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। तो इस लेक्चर की शुरुआत मैं एक प्रश्न से करना चाहूँगा और मैं चाहूँगा कि इस लेक्चर के दौरान ही अगर आपको पता हो तो इस प्रश्न का उत्तर आप जो है लिखने का प्रयास करें। आईएएस प्रीलिम्स 2015 में यह प्रश्न पूछा गया कि किसने कृष्णा नदी की सहायक नदी के दक्षिणी तट पर एक नए नगर की स्थापना की और उस देवता के प्रतिनिधि के रूप में अपने इस नए राज्य पर शासन करने का दायित्व लिया, जिसके बारे में माना जाता था कि कृष्णा नदी के दक्षिण की समस्त भूमि उस देवता की है। तो आईएएस प्रीलिम्स 2015 में यह प्रश्न जो है पूछा गया था। इसमें आपने बताना है कि किसने जो है कृष्णा नदी की सहायक नदी के दक्षिण तट पर जो है एक नए नगर की स्थापना की और शासन प्रारंभ किया, और वो देवता कौन है जिनके बारे में यह कहा जाता है कि कृष्णा नदी के दक्षिण की जितनी भूमि है वो उन देवता की है। तो उन देवता का नाम बताइए और किसने शासन प्रारंभ किया उनका नाम बताइए। ठीक है, कमेंट में बताइए। बाकी इस लेक्चर में इसका उत्तर जो है हमें मिलेगा, इन सब की बात हम करेंगे। तो देखिए, Vijayanagara साम्राज्य की उत्पत्ति की हम बात करें कि किस प्रकार से Vijayanagara साम्राज्य जो है उभर करके आया, उससे पहले थोड़ा इतिहास में हम पीछे जाना चाहेंगे और यह समझना चाहेंगे कि 13वीं शताब्दी में दक्षिण भारत में क्या प्रशासनिक स्थिति थी, राजवंशों की क्या स्थिति थी, इन सब की बात हम जो है करना चाहेंगे। तो ये पूरी बात, बात हम जो है मैप से करना चाहेंगे। ठीक है, तो देखिए, चालुक्यों और चोलों के अवसान के पश्चात, उनके विखंडन के पश्चात, उनके कमजोर होने के पश्चात दक्षिण में कुल चार महत्वपूर्ण राजवंश जो है दिखे। कौन-कौन, तो यहां मैप पे हम देखते चलें। तो देखिए, देवगिरी के यादव, अब देखिए कभी-कभी क्या है कि हम जब मैप लेते हैं तो एग्जैक्ट नहीं मिल पाता है, ठीक है। अब ये मैप जो है थोड़ा सा जो है कालखंड के बाद का है कि जबकि दिल्ली सल्तनत जो है देवगिरी को अपने में शामिल कर चुकी थी, लेकिन हमें मोटे तौर पे समझना है इसलिए हम जो है समझ लेंगे। तो देवगिरी में जो है कौन शासन करता था? तो यहाँ यादव शासन करते थे। ये पूरा एरिया देवगिरी का, बाद में इसे जो है उन्होंने मिला लिया गया दिल्ली सल्तनत में, ठीक है। ये आधुनिक महाराष्ट्र का इलाका देवगिरी, ठीक है। तो एक तो दक्षिण में ये, और दूसरा जो है वारंगल के काकतीय, ठीक है। तो वारंगल इनकी राजधानी थी, तो वारंगल के काकतीय का ये पूरा क्षेत्र है। यहां देखिए आपको दिख भी रहा होगा ये पूरा क्षेत्र जो है, तो आज का पूरा तेलंगाना और तटीय आंध्र पर कौन शासन करता था? वारंगल के काकतीय, काकतीय यहां शासन करते थे। और ये जो पूरा एरिया है दौलताबाद, जिसका नाम बाद में बदल के कर दिया गया देवगिरी, यहां पर यादवों का शासन था। और उसके बाद जो ये एरिया आपको देख रहा है, ये पूरा एरिया होयसल्स लिखा हुआ है, आपको दिख रहा होगा, ठीक है। ये पूरा मैसूर का इलाका, आज के Karnataka का इलाका जो है, तो यहां पर कौन शासन कर रहा था? तो यहां पर शासन कर रहे थे होयसल, ठीक है। द्वार समुद्रम जो है इनकी राजधानी थी। इसी के बीचों बीच आप देखें कामपिली का एक छोटा सा स्टेट यहां पर आपको दिख रहा है। और सुदूर दक्षिण में अगर आप देखें, यहां सुदूर दक्षिण में आप देखें तो यहां पांड्य शासन कर रहे थे। ये पूरा इलाका, इन्हें क्या कहा जाता था? मदुरई के पांड्य। मुसलमान इस राज्य को क्या कहते थे? माबर कहते थे। और हम लोग कई नाम बुलाते हैं, मदुरे, मदुरा, मदुरई, ठीक है। तो ये जो है मदुरे के पांड्य, ठीक है। चार राजवंश जो है हमें देखने को मिले दक्षिण में चालुक्यों और चोलों के अवसान के पश्चात, ठीक है। अब देखिए यहां पर मैं बताना चाहूंगा कि जहां पर कि उत्तर भारत में लगातार जो है आक्रमणकारी आ रहे थे, दिल्ली सल्तनत की स्थापना जो है हो ही गई थी और बहुत सारे अभियान जो है पूरे भारत में सल्तनत के नेतृत्व में जो है चलाए जा रहे थे, तो दक्षिण भारत पूरी तरह इन हमलों से बचा रहा। पहला सैन्य कमांडर अलाउद्दीन खिलजी था, पहला मुस्लिम अलाउद्दीन खिलजी था जिसने कि दक्षिण में जो है अभियान किया, ठीक है। पहला वो शासक भी था और उससे पहले अपने चाचा के नेतृत्व में जब वो देवगिरी गया तो वो जो है एक सेनापति था, कमांडर था, ठीक है। तो बारह सौ छियानवे में पहली बार अलाउद्दीन खिलजी देवगिरी पर आक्रमण उसने किया और वहां के शासक थे रामचंद्र देव, और बड़ा भारी दौलत लूट करके आया और कहीं न कहीं अपने चाचा के विरुद्ध, जलालुद्दीन खिलजी के विरुद्ध राजा बनने में ये देवगिरी की दौलत ने उसे बहुत मदद पहुंचाई। ठीक है, इसके बाद जब अलाउद्दीन खिलजी शासक बनता है तो अलाउद्दीन खिलजी का एक बहुत प्यारा हिजड़ा, और जिसके साथ कहा जाता है कि अलाउद्दीन खिलजी का समलैंगिक संबंध था, मलिक कफूर, उसने जो है दक्षिण भारत की कमान संभाली और एक के बाद एक देवगिरी, तेलंगाना, होयसल और यहां तक कि मलिक कफूर, यहां से शुरू करके मलिक कफूर यहां पहुंच गया सुदूर दक्षिण में पांड्यों की राजधानी तक। हालांकि पांड्य जो है अपना स्थान बदल चुके थे, तो जो है पांड्य इसे मिले नहीं, इसलिए पांड्यों ने अधीनता स्वीकार नहीं की। ठीक है, तो मेरे बताने का मतलब यह है कि बड़े ही आसानी से अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण की इन तमाम रियासतों को दिल्ली सल्तनत के अधीन ला दिया। ठीक है, तो पहली बार अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण में अभियान किया और बहुत ही आसानी से दक्षिण के राज्यों को उसने जीत लिया और जो है यहां से वो टैक्स वसूलने लगा। अब यहां मुख्य बात मैं बताना चाहूंगा कि अलाउद्दीन खिलजी के बाद यह काम जो है किया मोहम्मद बिन तुगलक ने। ठीक है, तो ये पहले तो गियासुद्दीन तुगलक के समय में जो है उसने वारंगल पर अभियान किया और प्रताप रुद्र देव को हरा करके जो है उसने साम्राज्य में मिला लिया। ठीक है, अपने साम्राज्य में दिल्ली सल्तनत में जो है वारंगल को मिला लिया और प्रथम दक्षिण का राज्य था वारंगल जो कि मिला लिया गया दिल्ली सल्तनत में। तो यहां मैं यह बताना चाहूंगा कि अलाउद्दीन खिलजी ने दक्षिण के सभी राज्यों को जीत तो लिया था, लेकिन उसने दक्षिण के किसी भी राज्य को अपने राज्य में नहीं मिलाया था। तो दिल्ली सल्तनत में दक्षिण का कोई राज्य नहीं मिला, यानी दक्षिण के जो राज्य रहे उनका अस्तित्व बरकरार रहा, उनके राजा बरकरार रहे। बस हुआ क्या कि आप हमारी अधीनता स्वीकार लीजिए और हमें टैक्स हर साल देते रहिए, बस इतना करिए और हमें कुछ नहीं चाहिए। यह नीति किसकी थी? अलाउद्दीन खिलजी की थी। और यह नीति क्यों उसने एडाप्ट की थी? तो उसे यह समझ में आ रहा था कि दिल्ली में बैठ करके यहां पर शासन नहीं किया जा सकता, जबकि यहां मैं आपको बताना चाहूंगा कि अलाउद्दीन खिलजी एक अनपढ़ व्यक्ति था, पढ़ा लिखा नहीं था, और मुहम्मद बिन तुगलक जो है एक विद्वान, पढ़ा लिखा नहीं, विद्वान व्यक्ति था, बहुत ज्यादा पढ़ा लिखा। लेकिन मुहम्मद बिन तुगलक की जो नीति रही वो अलाउद्दीन खिलजी के ठीक उलट रही, और मुहम्मद बिन तुगलक ने इन साम्राज्यों को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया। इनका स्वतंत्र अस्तित्व नहीं रहने दिया गया, इनसे केवल टैक्स नहीं वसूला गया, इन्हें सीधे सीधे दिल्ली सल्तनत में मिला लिया गया। तो चौदहवीं शताब्दी के प्रथम चरण में होयसलों के अतिरिक्त संपूर्ण दक्षिण दिल्ली सल्तनत में मिला लिया गया। तो होयसलों के अतिरिक्त जो है संपूर्ण दक्षिण को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया गया। ठीक है, अब दिल्ली सल्तनत जो है मोहम्मद बिन तुगलक उस पर शासन कर रहा है और संपूर्ण दक्षिण होयसल को छोड़ करके किसके अधीन है? मोहम्मद बिन तुगलक के अधीन है। ये स्थिति जो है चौदहवीं शताब्दी के प्रथम चरण की है। अब ये आपने समझ लिया, ठीक। तो जैसा कि हम जानते हैं कि पूरे सल्तनत में मुहम्मद बिन तुगलक का साम्राज्य सबसे बड़ा था, जैसा कि हम देख रहे हैं पूरे दक्षिण पर उसका अधिकार हो गया। लेकिन मोहम्मद बिन तुगलक के जो है का जो विस्तार रहा वो भी बहुत तेजी से रहा, और उसके बाद एक विद्रोहों की श्रृंखला उसके शासन में शुरू हो गई। तो एक के बाद एक विद्रोह शुरू होने लगे और एक के बाद एक नए नए स्टेट बनने लगे। ठीक है, तो सबसे पहला विद्रोह करने के बाद एक शासन तंत्र स्थापित करने का काम जो है पोलाय व कयाप नायक ने जो है किया। कब किया? तो 1327 और 1328 में कयप नायक नामक दो भाइयों ने जो है वारंगल पर अधिकार कर लिया। ठीक है, तो अब ये तो वारंगल पर काकतीय समाप्त हो गए हैं जैसा कि मैंने आपको बताया, लेकिन एक नया स्टेट इन्होंने यहां बना दिया। ठीक है, कब यह बना दिया? तो 1327-28 में। उसके अलावा 1333 में, 1333 में एक कमांडर मोहम्मद बिन तुगलक का एक सूबेदार जिसे कि मदुरा का शासन दिया गया था, मदुरा पर शासन करने के लिए जिसे अधिकार दिया गया था और जिसका नाम था जलालुद्दीन अहसान, उसने अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर दी। और यहां पर उसने क्या बनाया? एक मदुरा सल्तनत बनाया। हम सब मैप देखेंगे आगे, ठीक है, थोड़ा सा हम चीजों को समझ लें। तो 1327-28 में वारंगल में एक नया स्टेट उभर करके आ गया।
उसके बाद जो है मोहम्मद बिन तुगलक के सूबेदार ने ही, जो कि पांड्य क्षेत्र में माबर इसे बोलते थे मुसलमान, तो माबर क्षेत्र में जो तैनात था सूबेदार जलालुद्दीन अहसन, उसने अपनी स्वतंत्रता की घोषणा कर ली और मदुरे सल्तनत इसने बना लिया, ठीक है। और इसी दौरान Vijayanagar साम्राज्य का भी जो है उदय हुआ, तो उसके बारे में बात कर लें। अब इतनी आपने समझ ली बात जो है, अब एक विद्रोहों की श्रृंखला जो है उठ रही है। तो अब Vijayanagar साम्राज्य किस प्रकार से जो है निकल करके आया, जो यहां पर देख रहे हैं आप, और उसके बाद बहमनी किस प्रकार से निकल के आया, उसको जो है हमें समझना है, ठीक है। तो देखिए, संगम के पांच पुत्रों में से दो पुत्रों ने, बुक्का और Harihara ने Vijayanagar साम्राज्य की नींव डाली। अब Vijayanagar साम्राज्य के संस्थापकों के इतिहास के बारे में कई तरह की कहानियां हैं कि ये कहां-कहां से निकल करके आए। तो बताया ये जाता है कि Harihara और बुक्का वरांगल के काकतियों के जो है सामंत थे, और बाद में जब जो है वरांगल को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया गया तो ये लोग काम्पिली, आधुनिक Karnataka में ये जगह है, तो ये लोग काम्पिली में जो है चले गए और वहां जाकर के ये लोग जो है मंत्री हो गए। इसी दौरान क्या हुआ कि 1325 में मोहम्मद बिन तुगलक के चचेरे भाई, जिसका नाम था बहाउद्दीन गुरसब्स, इसने विद्रोह कर दिया। और जब इसने विद्रोह कर दिया तो कहा जाता है कि मोहम्मद बिन तुगलक स्वयं विद्रोह को दबाने के लिए आया। तो बहाउद्दीन जो है भाग करके काम्पिली राज्य में चला गया। तो काम्पिली के राजा ने इसे जो है संरक्षणता दे दी और इसका जो है परिणाम ये निकला कि मोहम्मद बिन तुगलक ने काम्पिली पर जो है आक्रमण किया। और एक बात ये मैं आपको बता दूं यहीं से कि काम्पिली के राजा ने भी बड़ी बहादुरी से लड़ा, वहां जौहर भी हुआ, ठीक है, वहां पर सारा जो है किला वगैरह सब जला दिया गया, लेकिन अंततः जो है ये काम्पिली के राजा हार गए। तो वहीं पर बताया जाता है कि वहीं पर जो है इन दोनों भाइयों को, Harihara और बुक्का को जो है सल्तनत की सेनाओं ने पकड़ा और इसे दिल्ली लेकर के चले गए। इन लोगों को, Harihara को और बुक्का को दिल्ली लेकर के चले गए। और वहां पर कहा जाता है कि इन्होंने जो है इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया। किसने? Harihara और बुक्का ने।
लेकिन बाद में जैसा कि हमने आपको बताया कि 1327-28 में जो है कयप नायक ने जो है विद्रोह किया और उसके अलावा विद्रोहों की एक पूरी सीरीज, एक पूरी श्रृंखला जो है मोहम्मद बिन तुगलक के काल में जो है दक्षिण में शुरू हो गई। तो यहां से यह समझ में आता है कि जहां अलाउद्दीन खिलजी ने यह तय किया था कि दिल्ली में बैठ करके हमको दक्षिण को शासित नहीं करना है, केवल टैक्स लेना है, तो उसकी नीति सही दिखती है। यहां तो विद्रोह ही शुरू हो गया, ठीक है, वो सल्तनत में राज्यों को मिलाने के कारण, ठीक है। तो जब विद्रोहों की पूरी एक श्रृंखला होने लगी तो कहा जाता है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने इन दोनों भाइयों को कमांडर के रूप में भेजा इन विद्रोहों को दबाने के लिए। लेकिन जब यहां ये आए तो महान संत विद्यारण्य के जो है ये प्रभाव में आए और उन्होंने इन्हें पुनः हिंदू बना दिया, पुनः इन्हें हिंदू बना दिया। किसको? बुक्का को और Harihara को। तो ये लोग पुनः हिंदू बन गए और इन्होंने जो है एक साम्राज्य का निर्माण किया जिसे हम Vijayanagar साम्राज्य के नाम से जानते हैं। तो ये मैप आपने देख लिया, ठीक है। अब इसके बाद यहां हम आ जाएं तो ये देखिए, ये Vijayanagar है, ठीक है, ये हरे पट्टी में पूरा Vijayanagar है और ये पीले पट्टी में जो है बहमनी किंगडम है, ठीक है। तो बाद में जाकर के बहमनी बनेगा, ठीक है, हसन गंगू बहमनी को बनाएगा। तो आप देख रहे हैं एक के बाद एक स्टेट टूट रहे हैं और नए स्टेट बन रहे हैं, ठीक है। मदुरा सल्तनत बनी, वरंगल बना और उसके अलावा ये सबसे बड़ा साम्राज्य Vijayanagar बना और उसके बाद जो है उसके ठीक ऊपर अहमदनगर, सॉरी बहमनी। अब आते हैं यहां पर, तो अब जो है ये किस प्रकार से जो है सिचुएशन रही, कब 1350 में जो है ये हम जो है देखना चाहेंगे, उसके बाद और बात हम जो है करना चाहेंगे, ठीक है। तो ये तो आप अगर देखें यहां पे, ठीक है, तो ये बहमनी है, ये 1350 का जो है मैप है। 1336 में Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना हुई और 1347 में अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने, जिसका मूल नाम था जफर खान, उसने जो है बहनी, बहमनी साम्राज्य की नींव रखी 1347 में। तो ये जो देखेंगे आप जो है ये जो पूरा इलाका आपको दिख रहा है, ये पूरा इलाका 1350 का ये मैप है, ठीक है। 1336 में जब ये साम्राज्य स्थापित था तो छोटा ही था, बाद में इसका विस्तार हुआ, वो भी हम सारी बात करेंगे, लेकिन यहाँ एक बार मैप पे आप जो है देख लीजिए, ठीक है। तो ये Vijayanagar साम्राज्य है, इस कलर का पूरा जो है ये Vijayanagar साम्राज्य है, यहाँ से लेकर के यहाँ और यहाँ यहाँ तक, ठीक है, आपको दिख रहा होगा। उसके बाद ये बहमनी है, पूरा इधर का इलाका बहमनी है, ठीक है। कपय नायकों का इलाका ये है जो हम बात कर रहे थे, ये कपय नायक का इलाका पूरा जो है ये वाला इलाका, ठीक है, ये वाला इलाका, एक सेकंड, ये वाला पूरा इलाका कपय नायकों का है, ठीक है। उसके बाद रेड्डी किंगडम, तो ये रेड्डियों का इलाका था, ये ये वाला इतना पीले कलर का, ये ये इतना रेड्डियों का इलाका था। उसके बाद सल्तनत ऑफ मदुरई, यहां पर आप देखें तो ये जो है मदुरई की सल्तनत थी, जिसे बाद में जो है मिला लिया गया Vijayanagar साम्राज्य में। उसके बाद जो है पांड्य रूलरों का जो थोड़ा सा अवशेष बचा था, ठीक है, वो यहां पर दिख रहा है सुदूर दक्षिण में, ठीक है। और ये पूरा जो इलाका है, ये आज के केरल वाला जो इलाका है, ये पूरा इलाका जो है, ये जो है यहां कई राजवंश छोटे-छोटे थे, सारे जो है Vijayanagar के अधीन थे, ठीक है। तो ये पूरा जो है मैप है 1350 के दक्षिण भारत का। ये मैप स्केल पे नहीं है, थोड़ा बहुत जो है बाउंड्री में आ, वो हो सकता है, क्लियरिटी नहीं हो सकती है, लेकिन हमें इसमें जाने की जरूरत नहीं है, हमें समझना था कि क्या स्थिति है, ठीक है। तो अगर इसके ऊपर हम देखें तो गजपति हैं, अब गजपति भी आ जाएंगे, गजपति उड़ीसा के, ठीक है। तो इधर जो है ऊपर एक मुस्लिम शासन स्थापित हुआ Vijayanagar के, जिसका नाम था बहमनी। Vijayanagar के नीचे एक मुस्लिम शासन है जिसका नाम है मदुरई सल्तनत, ठीक है। तो आप देखिए ऊपर से भी एक मुस्लिम शासन का सामना करना पड़ा Vijayanagar साम्राज्य को अपने जो है, जब तक Vijayanagar साम्राज्य का अस्तित्व रहा तब तक जो है बहमनी बनाम Vijayanagar होता रहा। और अगर नीचे देखें तो मदुरई की सल्तनत थी, तो शुरुआती काल में मदुरई की सल्तनत भी एक बहुत बड़ा चैलेंज Vijayanagar के लिए बन करके उभरी। हालांकि बाद में मदुरई के सल्तनत को Vijayanagar में मिला लिया गया। तो ये पूरी बात हमें समझ में आ गई कि दक्षिण की स्थिति क्या थी, ठीक है।
अब जो है मैं आपको उस प्रश्न का उत्तर देना चाहूंगा। तो Harihara प्रथम ने कृष्णा नदी की सहायक नदी तुंग भद्रा के दक्षिणी तट पर एक नए नगर जिसका नाम था Vijayanagar की स्थापना की और उस देवता के प्रतिनिधि के रूप में जिस देवता का नाम है भगवान विरूपाक्ष, जो कि भगवान शिव के एक रूप हैं, के प्रतिनिधि के रूप में, भगवान विरूपाक्ष के प्रतिनिधि के रूप में अपने इस राज्य यानी Vijayanagar राज्य पर शासन करने का दायित्व लिया और जिसके बारे में माना जाता था, तो भगवान विरूपाक्ष के बारे में माना जाता था या है कि कृष्णा नदी के दक्षिण की समस्त जो भूमि है वो भगवान विरूपाक्ष की है। ठीक है, तो भगवान विरूपाक्ष का जो है ये भव्य मंदिर आप देख रहे हैं। तालीकोटा के युद्ध के बाद जो है इसे काफी क्षतिग्रस्त किया गया। ठीक है, तो ये हम तब हमने यहां पे जो है ये समझ लिया कि Harihara और बुक्का का ऐतिहासिक बैकग्राउंड क्या रहा, किस प्रकार से उन्होंने Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना की और जब Vijayanagar साम्राज्य जो है अपने शुरुआती दौर में था तो उसे दो-दो मुस्लिम शक्तियों से सामना करना पड़ा। ठीक है, तो ये अब देखिए यहां पर जो है एक लगा हुआ है चार्ट जिसमें कि Vijayanagar के सभी शासकों के बारे में लिखा गया है, उनका कार्यकाल कब तक रहा वो भी लिखा गया है। ठीक है, तो देखिए Vijayanagar पर कुल चार राजवंशों ने शासन किया। ठीक है, तो Vijayanagar साम्राज्य पर कोई एक राजवंश नहीं बना, बल्कि अलग-अलग समय पर कुल चार राजवंशों ने जो है इस पे शासन किया। जैसे इसके संस्थापक जो रहे Harihara और बुक्का, उनके पिता रहे संगम, उनके नाम पर जो है संगम वंश की स्थापना जो है यहां हुई। किसके द्वारा? Harihara प्रथम के द्वारा और बुक्का प्रथम के द्वारा। ठीक है, तो संगम वंश ने कब से कब तक शासन किया Vijayanagar साम्राज्य पर? तो 1336 में Vijayanagar साम्राज्य की स्थापना करने के बाद 1485 तक। तो इसमें कई रूलर रहे, कई जो है शासक रहे। तो इन्हें हमें अलग से पढ़ना पड़ेगा संगम वंश के बारे में डिटेल में। उसके बाद इस पर जो है सालू वंश आया, जो कि इन चारों राजवंशों में सबसे अल्पकालिक था, केवल 20 वर्ष का इसका पीरियड रहा और दो शासक इसके रहे। उसके बाद तुलु वंश, जिसे कि Vijayanagara साम्राज्य का स्वर्ण काल माना जाता है, महानतम भारत के शासकों में से एक krishna dev rai इसी राजवंश में पैदा हुए, तुलु। और उसके बाद 1565 के तालीकोटा के युद्ध के पश्चात जबकि हस्तिनावती को यानी hampi को बुरी तरीके से खंडहर बना दिया गया, तो अरावीडु वंश जो है यहां पर आया और खिंचते खिंचते सोलह सौ बावन तक Vijayanagara साम्राज्य चला। हालांकि इसका जो, जो है महत्वपूर्ण पीरियड हम माने वो जो है 1336 से जो है 1565 तक हम मान सकते हैं। तो इतने चार राजवंश यहाँ आए। कौन सा राजवंश कितना वर्ष शासन किया इसका वो भी यहाँ पे ब्रैकेट में लिखा है। संगम वंश सबसे ज्यादा, उसके बाद अरिवीडु, फिर तुलु और फिर सालू। ठीक है, तो ये Vijayanagara साम्राज्य के शासकों को हमने जो है देखा। ठीक है, अब देखिए हम जो है Vijayanagara में विभिन्न समय पर आए विदेशी यात्रियों को देखना चाहेंगे। ये दो कारणों से हम देखना चाहते हैं। पहला, पहला तो हम ये चाहते हैं कि इन यात्रियों के जो विचार रहे Vijayanagara के बारे में, उससे सब सुन करके हम एक पिक्चर Vijayanagara साम्राज्य के बारे में बना सकें कि यह साम्राज्य किस प्रकार से था। और दूसरा, इन यात्रियों से EXAM में जो है बहुत ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो लेक्चर की शुरुआत हम या, यात्रियों से ही करना चाहेंगे जो Vijayanagara में आए विदेशी यात्री। ठीक, तो हमारा कॉन्सेप्ट थोड़ा जो है Vijayanagara को लेकर के क्लियर हो जाएगा। फिर हम संगम वंश में घुसेंगे और Harihara से शुरू करके जो है हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो यहां पर आप देखें एक सुंदर सा चार्ट आपको दिख रहा है। यात्री किस देश का वो यात्री है, नागरिकता क्या है उसकी, किस काल में आया, शासक कौन रहा उस समय, और विवरण उसने क्या लिखा, वो क्या कहना चाहता था। ठीक है, तो एक एक करके जो है देखते हैं। तो Niccolò Da Conti या कोंटी, ठीक है, ये कहां का नागरिक था? तो ये इटली का नागरिक था। और ये कब आया? तो 1420 ईस्वी में आया। और जब ये आया तो Vijayanagara का शासक कौन था? तो देवराय प्रथम जो है Vijayanagara के शासक थे। यानी अब साम्राज्य स्टेबल हो चुका है। ठीक है, अब ये क्या विवरण लिखता है, तो ये Vijayanagar साम्राज्य के भव्यता का एक चित्रण प्रस्तुत करता है। क्या कहता है? कहता है कि Vijayanagar साम्राज्य के नगर का जो घेरा है वो 60 मील है, 1.6 किलोमीटर एक मील, तो 60 मील है नगर का घेरा। उस समय के की बात हो रही है, 500 साल पहले की। और इसकी दीवारें जो है, जो घेरा है, जो बाउंड्री है, उसकी दीवारें पहाड़ों से जो है तक जाती हैं। और इस साम्राज्य में, इस नगर में कम से कम 90,000 लोग ऐसे हैं जो शस्त्र धारण कर सकते हैं। ये बात कहता है निकोलो कोंती, ठीक है। और निकोलो कोंती ने जो है दास प्रथा का भी उल्लेख किया है कि Vijayanagar साम्राज्य में जो है दास प्रथा थी। और निकोलो कोंती ये कहता है कि उस समय भारत में जितने राजा थे उन सब में Vijayanagar का राजा सबसे शक्तिशाली था। अब दूसरे नंबर पर अगर हम बात करें तो अब्दुल रज्जाक की बात करें, ये कहाँ का नागरिक था? तो फारस का था। कब आया? 1443 में आया। किसके समय में आया? तो देवराय द्वितीय के समय में आया, ठीक है। और ये खुरसान के शासक शाहरुख का क्या था? दूत था। इसने भी Vijayanagar साम्राज्य के भव्यता का जो है बड़ा वर्णन किया है। इसने लिखा है कि 300 बंदरगाह थे Vijayanagar साम्राज्य के पास और प्रत्येक कालीकट के इतना बड़ा था, ठीक है। उसके अलावा इसका कहना था कि इस साम्राज्य की जो भूमि है का विस्तार है वो इतना अधिक है कि अगर कोई उसे पार करना चाहे तो 3 महीने यात्रा उसे जो है करनी पड़ेगी। और आगे ये लिखता है कि Vijayanagar साम्राज्य जैसा नगर न तो किसी ने देखा है और न तो किसी ने इस तरह के नगर के बारे में सुना होगा, इस तरह का। तो ये इस तरह की भव्यता जो है Vijayanagar के शासकों ने Vijayanagar साम्राज्य को दिया था। निश्चित रूप से अगर हम देखें तो दुनिया के महान साम्राज्यों में से Vijayanagar साम्राज्य जो है अपने चरम के दिनों पर सर्वोत्तम था। बहुत बड़ा जो है साम्राज्य ये निश्चित रूप से बनाया गया। ठीक है, तो Vijayanagara का भव्य चित्रण, Vijayanagara के सचिवालय तथा 300 बंदरगाहों का उल्लेख किया है। ठीक है, अब ये अतिशयोक्ति हो सकती है, जो भी हो सकता है, 300 बंदरगाह तो थोड़ा ज्यादा ही लग रहा है। उसके अलावा बारबोसा, ये कहाँ का था? तो ये पुर्तगाल का था। अब आप देखिए पुर्तगालियों का भारत आगमन हो गया है चौदह सौ अंठानवे, वास्को डिगामा साहब आ चुके हैं। अब धीरे धीरे पुर्तगाली जो है Vijayanagara में घुसना शुरू करेंगे। तो इसने जो है Vijayanagara में प्रचलित सती प्रथा का उल्लेख किया है। ठीक है, तो जब हम पूरा पढ़ लेंगे तो हम सामाजिक स्थिति की बात करेंगे, Vijayanagara साम्राज्य के प्रशासन की बात करेंगे, सामाजिक स्थिति की बात करेंगे, महिलाओं की दशा की बात करेंगे, तो उसमें हम डिटेल में सती वाले मामले पर बात करेंगे। लेकिन यहां आपको जो है प्रीलिम्स के लिए यह जानना उचित है कि सती प्रथा का इसने उल्लेख किया, किसने किया? बारबोसा ने। ठीक है, और इसके ने ही बताया कि जो दक्षिण भारत के जहाज हैं वो मालदीप में बनते हैं। ठीक है, इसी ने बताया कि दक्षिण भारत के जो जहाज हैं वो मालदीप में बनते हैं। उसके बाद आया पायस, ये भी पुर्तगाल का था और ये भी आया krishna dev rai के समय में। ठीक है, तो इन लोगों के समय में तो Vijayanagara साम्राज्य जो है एक बहुत बड़ी शक्ति बन गया था, बल्कि अजेय शक्ति बन गया था दक्षिण में। बाबरनामा में भी krishna dev rai के बारे में लिखता है बाबर कि भारत का वो सबसे शक्तिशाली शासक है। ठीक है, तो इसने Vijayanagara साम्राज्य में 200 प्रांतों का उल्लेख किया और नवरात्र त्योहार का वर्णन किया। तो कहीं ना कहीं यहां से नवरात्र के त्योहार को अगर हम देखें तो अभी भी मैसूर राजवंश में बहुत बड़े कार्यक्रम के रूप में जो है नवरात्र का त्योहार मनाया जाता है। मैसूर भी Vijayanagara से टूट करके बना। ठीक है, उसके बाद जो है ये जो पायस है इसी ने कहा है कि ये जो Vijayanagara शहर है ये रोम जैसा शहर है। ठीक है, तो रोम की तरह जो है इसने बताया। उसके बाद नूनीज आया, इसका पीरियड 1535-37 था, ये भी पुर्तगाल का था और ये अच्युत देव राय के समय में आया, इसने भी सती प्रथा का उल्लेख किया है। उसके अलावा सीजर फेडरिक, ये भी पुर्तगाल का था और ये कब आया? तालीकोटा के युद्ध यानी 1565 के पश्चात ये जो है Vijayanagara में आया। अब देखिए इतनी बातें हमने कर ली कि जो है कौन सा यात्री किस देश का था, किसके शासनकाल में आया और उसने क्या विवरण दिया। तो ये एक जो है हमने स्लाइड पर इसको देख लिया। तो इसको देखते हुए हमने ये समझा कि Vijayanagara साम्राज्य जो था वो बहुत ही भव्य, बहुत ही जो है शानदार साम्राज्य रहा। तो एक इमेज दिखा करके मैं आपको जो है इमेजिनेशन कराना चाहता हूं कि आप समझ लें कि Vijayanagara के राय कितने जो है समृद्धशाली थे कि ये उनकी गजशाला है। ये जो आप नीचे इमेज देख रहे हैं ये महल का इमेज नहीं है, यही इमेज मैंने प्रयोग किया था पहले, ठीक है, इस लेक्चर के शुरुआत में, तो आपको लगा होगा कि ये महल है, बल्कि ये जो है रायों की गजशाला है। इसमें रायों के हाथी बांधे जाते थे, ठीक है, इसमें हाथी बांधे जाते थे ये, ठीक है, गजशाला है। 1565 के तालीकोटा के युद्ध में जो हार हुई Vijayanagar साम्राज्य की, उसके बाद कहा जाता है कि 6 महीने तक Vijayanagar को जो है मुस्लिम आक्रमणकारियों ने जो है लूटा, जो पूरा एक गिरोह बना करके उन्होंने आक्रमण किया, ठीक है। तो ये इतनी बात हम किए। और अब देखिए, अब जब जो है हम अगले लेक्चर में आएंगे तो हम ऐसे शुरू करेंगे, ठीक है, संगम वन से शुरू करेंगे, Harihara प्रथम की बात करेंगे, बुक्का प्रथम की बात करेंगे, ठीक है, उसके बाद Harihara द्वितीय, देवराय द्वितीय, इन सब लोगों की बात करेंगे, फिर आगे जाकर के बहमनी की बात करेंगे। और फिर एक हमने बड़ा ही सुंदर चार्ट बनाया है जिसमें जो है हम ये समझना चाहते हैं कि Vijayanagar में एक समय में क्या हो रहा था और उसी समय में बहमनी में क्या हो, हो रहा था, बड़ा ही सुंदरता से उसे जोड़ करके हम देखेंगे। तो इस लेक्चर को जो है हम यहीं समाप्त करेंगे। अगले लेक्चर में हम संगम वंश के बारे में जो है बड़े विस्तार से पढ़ेंगे, ठीक है। तो ये लेक्चर आपको जैसा भी लगा हो वैसा हमें कमेंट करके जरूर बताइए। मिलता हूं इसी टॉपिक के अगले लेक्चर में, तब तक के लिए आप सभी को नमस्कार।